हम लोग कक्षा सात की Durva bhag दो की हिंदी की पाठ्य पुस्तक में से उसका पहला पाठ Chidiya aur churungun जो है वो पढ़ने जा रहे हैं। Chidiya aur churungun जो कविता है वो हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा लिखी गई है। Chidiya aur churungun कविता के अंदर churungun जो है वो चिड़िया का बच्चा है और इसके अंदर हरिवंश राय बच्चन जी ने कहा है कि अगर हम लोग अपने लक्ष्य के ऊपर ध्यान दें, अगर हम लोग अपने लक्ष्य को पूरी शिद्दत के साथ हासिल करने के लिए कोशिश करें और बार-बार कोशिश करें, लगातार उस चीज के लिए कोशिश करते रहें, तो वो एक ना एक दिन हमें जरूर हासिल होता है। तो वही अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। छोड़ घोंसला बाहर आया, देखी डालें देखे पात। यहाँ पे चिड़िया जो है वो एक माँ है और churungun उसका बच्चा जो है वो अपनी माँ से छोटी-छोटी बातें पूछ रहा है। जैसे एक छोटा बच्चा अपनी माँ से बोलता है तो बोलता है कि छोड़ घोंसला बाहर आया, देखी डालें देखे पात। churungun जो है वो छोटा है और वो घोंसला छोड़कर बाहर आ चुका है। उसने बाहर आकर डालें देखी, शाखाएँ देखी, पत्ते देखे और सुनी जो पत्ते हिलमिल करते हैं आपस में बात। माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं churungun तू भरमाया। अब अपनी माँ से बोल रहा है, उसने जब पत्तों की हिलमिल सुनी churungun ने तो उनको आपस में बात करते हुए सुना, तो वो अपनी माँ से पूछता है कि माँ क्या मुझे उड़ना आ गया है। तो उसकी माँ जो चिड़िया माँ है वो उसको बोलती है कि नहीं churungun, तुझे अभी भ्रम है, तुझे उड़ना नहीं आया है। डाली से डाली पर पहुँचा, देखी कलियाँ देखे फूल, ऊपर उठकर फुनगी जानी, नीचे झुककर जाना मूल। माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं churungun तू भरमाया। अभी जो churungun है वो घोंसले से बाहर आया है। अभी उसने घोंसले से बाहर आकर पत्ते देखे थे, उनकी बातें सुनी थी पत्तों की। अब वो एक डाली से उसने दूसरी डाली पर पहुँचना सीख लिया है। उसने कलियाँ देखी हैं, उसने फूल खिलते हुए देख लिए हैं, उनके उसने फूलों को देखा है। अब उसने ऊपर उठकर फुनगी जानी। यहाँ पे फुनगी का मतलब है कि वृक्ष की जो शाखा होती है उसका जो ऊपर वाला भाग होता है, जो उसका सिरा होता है, उसको बोला जाता है फुनगी। अब उसने वहाँ से ऊपर उठकर अपनी गर्दन को ऊपर उठाकर उसकी ऊपर वाला जो शाखा का भाग है उसको देखा और नीचे झुककर उसने मूल मूल जो उसके पाँव के नीचे है, धरती है उसके पाँव के नीचे, तो उसको भी उसने झुककर देखा। अब उसने ये सारी चीजें देखी तो इसके बाद वो फिर से अपनी माँ से प्रश्न पूछता है कि माँ, क्या मुझको उड़ना आया है या नहीं आया? तो उसकी माँ उसको बोलती है कि नहीं churungun, तू भरमाया, अभी तुम्हें भ्रम है कि तुम्हें उड़ना आ गया है, तुम्हें उड़ना अभी नहीं आया है। कच्चे पक्के फल पहचाने, खाए और गिराए काट। खाने गाने के सब साथी देख रहे हैं मेरी बाट। माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं churungun तू भरमाया। अब उसने कच्चे और पक्के फलों की पहचान करनी सीख ली है। उसने खाने और गिराने शुरू कर दिए हैं। जो उसको फल अच्छे लगते हैं वो खा लेता है और जो उसको नहीं अच्छे लगते वो गिरा देता है। खाने गाने के सब साथी, जैसे हम सब लोगों के दोस्त होते हैं तो वैसे churungun के भी दोस्त हैं, तो वो उसकी जो आ, सेम एज के लोग हैं वो उसकी राह देख रहे हैं। तो वहीं पे churungun बोल रहा है कि मेरे जो खाने गाने के जो सब साथी हैं वो मेरी राह देख रहे हैं, वो देख रहे हैं कि मैं कब उनके साथ खेलूँगा। माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं churungun तू भरमाया। अब वो फिर से माँ से पूछता है कि माँ क्या मुझे उड़ना आ गया है या नहीं उड़ना आया? तो उसकी माँ उसको फिर से बोलती है कि नहीं बेटा, नहीं churungun बेटा, तुम्हें अभी भ्रम है, तुम्हें अभी उड़ना नहीं आया। उस तरु से इस तरु पर आता जाता हूँ धरती की ओर, दाना कोई कहीं पड़ा हो चुन लाता हूँ ठोक ठठोर। माँ क्या मुझको उड़ना आया, नहीं churungun तू भरमाया। अब उसने एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर जाना सीख लिया है, उसने धरती पर जाना सीख लिया है। अगर धरती के ऊपर कोई दाना पड़ा हो उसने उसको चुनना सीख लिया है। तो अब वो फिर से पूछता है कि माँ मैं दाने भी चुनने लगा हूँ, मुझे पता चलने लगा कि कौन सी खाने की चीजें हैं, तो अब आप मुझे बताइए कि मुझे उड़ना आया है या नहीं आया। तो फिर से उसकी माँ उसको बोलती है कि नहीं churungun, तुम्हें अभी भी भ्रम है, अभी भी तुम्हें उड़ना नहीं आया है।
बच्चों, अब हम लोग इसका जो आखिरी पैरा है उसको करने जा रहे हैं, जिसमें कवि हरिवंश राय बच्चन जी ने बताया है कि अगर हम लोग अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए लगातार मेहनत करते हैं, लगातार उसके ऊपर डटे रहते हैं, तो वो लक्ष्य हमें एक दिन ज़रूर हासिल होता है। जैसे इसमें भी कवि ने कहा है कि मैं नीले अज्ञात गगन की सुनता हूँ अनिवार्य पुकार। अब आपने पढ़ा था कि churungun जो है वो बार-बार अपनी माँ से पूछता है कि मुझे उड़ना आया या नहीं आया।
तो यहाँ पे जो churungun है वो कहता है कि मैं नीले अज्ञात गगन की सुनता हूँ अनिवार्य पुकार, कोई अंदर से कहता है उड़ जा उड़ जा उड़ जा उड़ता जा परमार, माँ क्या मुझको उड़ना आया। अब यहाँ पे churungun अपनी माँ से कहता है कि जब मैं उस नीले अज्ञात गगन की ओर देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मानो लगातार मुझे कोई पुकार रहा है और ऐसा लगता है कि मानो कोई मुझे अंदर से कह रहा है कि तुम्हें अब उड़ना चाहिए, तुम्हें उड़कर आस में आसमान के अंदर जाना चाहिए, तुम्हें आसमान के अंदर उड़ारी लगानी चाहिए, उस आसमान के अंदर जाना चाहिए जो तुम्हारे लिए बिल्कुल अनजान है। तो मुझे अंदर से ही इस चीज़ की आवाज़ आ रही है। तो अब आप मुझे माँ बताइए कि क्या मुझे उड़ना आया या नहीं आया। तो कहने का यहाँ पे मतलब है कि अगर हम लोग अपने लक्ष्य के पीछे ज़िद्दी होकर दौड़ने लगते हैं तो वो लक्ष्य हमें एक दिन ज़रूर हासिल होता है। जब तक हमारे अंदर से उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए आवाज़ नहीं आती तब तक हम लोग उस, उस लक्ष्य को हासिल नहीं कर पाते। तो अब churungun जो है वो अपनी माँ से पूछता है कि मुझे अब उड़ना आया है या नहीं आया है। तो उसकी माँ जो है, चिड़िया माँ जो है वो उसको क्या कहती है कि आज सुफल है तेरे डैने, आज सुफल है तेरी काया। तो वो उसको कहती है कि आज तुम्हारी जो डैने, मतलब पक्षी के जो पंख होते हैं उनको डैने बोला जाता है, तो सुफल जो है वो सफल को बोला गया है कि तुम्हारे जो पंख हैं वो आज सफल हो चुके हैं और तुम्हारा जो शरीर है, काया का मतलब शरीर होता है, तो वो भी आज क्या है, सफल हो चुका है। अब तुम्हारी जो जिंदगी है वो सफल हो चुकी है क्योंकि तुम्हें उड़ना आ चुका है।